नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। सतपुड़ा भवन आग मामले में जांच कमेटी ने सोमवार को सरकार को रिपोर्ट सौंपी। इस रिपोर्ट में जांच कमेटी ने सतपुड़ा भवन की थर्ड फ्लोर में एसी के पावर सप्लाई लूज कनेक्शन में स्पार्किंग से आग लगना पाया है। आगजनी की घटना में अनुमानित आकलन आर्थिक हानि 24 करोड़ रुपए बताया गया। आपको बता दें कि कमेटी ने तीन स्थानों का निरीक्षण किया है, साथ ही 32 लोगों के बयान लिए, जिसके बाद जांच कमेटी ने दो सौ सतासी पन्नों की रिपोर्ट सरकार को सौंपी है। गीता प्रेस को गांधी शांति पुरस्कार दिया गया। प्रेस ने पुरस्कार को सम्मानपूर्वक स्वीकार किया और पुरस्कार के साथ मिलने वाली एक करोड़ रुपए की राशि लेने से इनकार कर दिया। गीता प्रेस ने स्थापना से लेकर आज तक कभी किसी से एक पैसे तक का अनुदान नहीं लिया। वहीं PM Modi ने ट्वीट कर कहा कि मैं गीता प्रेस गोरखपुर को गांधी शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किए जाने पर बधाई देता हूं। उन्होंने लोगों के बीच सामाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तन को आगे बढ़ाने की दिशा में पिछले 100 वर्षों में सराहनीय कार्य किया है। मध्य प्रदेश की दूसरी वंदे भारत ट्रेन का रैक भोपाल के रानी कमलापति स्टेशन पर पहुंच गया है। यह ट्रेन रानी कमलापति स्टेशन से शुरू होकर जबलपुर तक जाएगी। ट्रेन 260 किलोमीटर का सफर तय करेगी। बताया जा रहा है कि इस ट्रेन को प्रधानमंत्री Narendra Modi 27 जून को रानी कमलापति स्टेशन से दो वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। इसमें एक ट्रेन जबलपुर और दूसरी ट्रेन इंदौर जाएगी। इसे लेकर रानी कमलापति स्टेशन पर तैयारियां चल रही हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में धर्म परिवर्तन का दबाव बनाने के लिए एक युवक को यातनाएं दी गई। उसके गले में पट्टा बांधकर घसीटा गया। उसे सड़क पर घुटनों के बल बैठाकर भौंकने को भी कहा गया। घटना का वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें विजय नाम का पीड़ित कह रहा है कि मैं मियां भाई बनने के लिए तैयार हूं। वीडियो सामने आने के बाद सोमवार को पुलिस ने छह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया है। इसमें से तीन आरोपी फैजान खान, समीर खान और साहिल खान उर्फ सलाउद्दीन को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि आरोपियों पर एनएसए लगाया गया है। अग्निवीर के प्रथम बैच के सैनिकों ने 24 सप्ताह की सेना प्रशिक्षण पूर्ण कर 17 जून 2023 को राष्ट्र के सेवा की शपथ ली। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड हमारे देश के निर्देशक सिद्धांत का हिस्सा है। इस पर विवाद क्यों हो रहा है? गोवा और मध्य प्रदेश में यह पहले से ही लागू है। मैं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को बधाई देता हूं, जिन्होंने इस दिशा में पहल की है। मध्य प्रदेश में सोमवार को बिपरजॉय तूफान का असर देखने को मिला। शिवपुरी के पीपरसमा में 33 मिलीमीटर यानी सवा इंच से ज्यादा पानी बरस गया। सिटी में एक इंच के करीब बारिश हुई। अशोकनगर, गुना, ग्वालियर, विदिशा, शिवपुरी, सीहोर, भोपाल में भी बारिश हुई। मौसम बदलने के साथ अधिकतम तापमान में भी गिरावट आई है। भोपाल में एक ही दिन में तापमान 4.6 डिग्री तक लुढ़क गया और पारा 34.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इंदौर में 32.7, ग्वालियर में 30.7 और जबलपुर में तापमान 39.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
वहीं दमोह, खजुराहो, मंडला, नरसिंहपुर, रीवा, सतना, सीधी, उमरिया और मलाजखंड में गर्मी का असर देखा गया। यहाँ तापमान 40 डिग्री या इससे ज़्यादा रहा। वहीं राजस्थान, गुजरात के बाद हरियाणा में बिपरजॉय की एंट्री हो गई। रविवार देर रात चक्रवात के कारण मौसम बदल गया, जिसके बाद 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से तेज हवाएं चली। अच्छी बात यह रही कि हवाओं से किसी भी प्रकार का नुकसान होने की कोई सूचना अभी तक नहीं मिली है। चंडीगढ़ मौसम विभाग ने आज भी अंबाला सहित छह शहरों को ऑरेंज अलर्ट पर रखा है। इनमें कैथल, थानेसर, गोहला, पिहोवा, शाहाबाद, अंबाला शहर शामिल हैं। मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि यहां गरज चमक के साथ 60 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी। यूपी और बिहार समेत देश के 10 राज्यों में हीट वेव से राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग ने बिहार, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात में भी बारिश का अलर्ट जारी किया है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।